Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज का जो वीडियो टॉपिक है बहुत ही क्यूट, बहुत ही प्यारे से फ्लावरिंग प्लांट पे है। इन फ्लावरिंग प्लांट को antirinum, snapdragon या फिर dogflower कहा जाता है। तो बहुत ही क्यूट से लगते हैं ये, और dogflower इन्हें क्यों कहा जाता है मैं अभी आपको बताऊंगी। उसके साथ ही इस वीडियो में मैं आपको इसकी पूरी केयर टिप, कैसे इसे ग्रो किया जाता है और इसकी कटिंग लगती है या नहीं लगती है, क्या इसे फर्टिलाइज़र देना चाहिए और क्या इसकी सन रिक्वायरमेंट है, सारी ही बातें शेयर करूंगी। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। साथ में अगर आप मेरे सारे ही वीडियो को बिना मिस किए देखना चाहते हैं तो बेल आइकन भी क्लिक करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने जो ये प्लांट आप देख रहे हैं ये सीड से ग्रो किए हैं। तो सीड से इनका प्रोपागेशन काफ़ी आसान होता है और सीड से ग्रो करने का एक बेनिफिट ये होता है कि हमें काफ़ी सारे कलर एक साथ मिल जाते हैं। क्योंकि मैंने मिक्स वाले सीड मंगाए थे तो वो उसमें देखिए आप कितने प्यारे प्यारे कलर आए हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि इन प्लांट्स को dogflower क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये फ्लावर का जो शेप होता है वो दिखता भी थोड़ा नॉर्मल फ्लावर से अलग है। आप देखिए ये कुछ कान जैसे लग रहे हैं इनके, और अगर हम इनको इस तरह से पकड़ के फ्लावर को हम थोड़ा सा नीचे से इस तरह से पुश करते तो ये देखिए इनका मुंह खुलता है, बिल्कुल ऐसे मुंह खुल रहा है जैसे कि डॉग का, जैसे डॉग बार्क करते हैं उसी तरह का इनका मुंह खुलता है और ये दो कान जैसे भी लग रहा है। तो इस तरह से इनका शेप लगता है, शायद इसीलिए इन्हें dogflower कहा जाता है। लेकिन इनका जो शेप है मुझे कुछ कुछ रैबिट के जैसे भी लगता है और शायद इन्हें कुछ लोग रैबिट फ्लावर भी कहते हैं, ऐसा मैंने सुना है। तो इसी कारण से इन्हें dogflower कहा जाता है। इसलिए ये बच्चों को बहुत पसंद आते हैं क्योंकि इनका मुंह ओपन होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले मैं दिखाती हूँ आपको कि कौन-कौन से कलर मुझे मिले हैं इनसे। तो देखिए यहाँ पे जो ये वाला पॉट आप देख रहे हो इसमें चार से पाँच कलर के फ्लावर हैं अलग-अलग और पूरी तरह से खिले नहीं हैं। और ये दो हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं इनका कलर कॉम्बिनेशन। और ये एक ही प्लांट लगा हुआ है, तो ये जो ए सिंगल लगा हुआ है काफ़ी अच्छी ग्रोथ पे है। यहाँ पे दो है वो भी अच्छी ग्रोथ पे है, लेकिन यहाँ पे देखिए चार से पाँच प्लांट एक ही साथ लगे हैं। तो पॉट में काफ़ी घने भी लग रहे हैं, लेकिन फ्लावरिंग अभी इनमें कम है। मैं इस पॉट में से अलग-अलग करूँगी। उस टाइम पे मेरे पास सारे के सारे सैपलिंग्स रेडी हो गए थे, जिसके कारण मेरे पास इतने पॉट नहीं थे। ये देखिए अभी और भी हैं, यहाँ पे भी देखिए एक सेपरेट है और इसके अलावा भी एक मेरे पास अलग है जो कि मैंने बॉटल में लगाया हुआ है। ये देखिए ये थोड़ा बाद में रेडी हुआ था। और इसके अलावा भी मैंने कुछ अपने पापा को दिए थे, एक से दो प्लांट उन्हें भी दिए थे। तो जितने मैंने सीड डाले थे मुझे हंड्रेड परसेंट जर्मिनेशन मिला था, इसलिए मुझे ये सीड से ग्रो करना काफ़ी पसंद है और इनके कलर भी काफ़ी प्यारे आए हैं। ये वाला जो प्लांट मैं आपको दिखा रही हूँ ये मैं परचेज़ करके लाई थी क्योंकि तब अभी तक मेरे प्लांट पे फ्लावरिंग नहीं आई थी, तो मेरे बेटे के ये फेवरेट है प्लांट, तो मैं ये एक परचेज़ करके लाई थी और इस पर फ्लावरिंग थी, अभी स्पेंड हो गई है। और यहाँ पे देखिए ये मेरे पास अब खुद इतने सारे रेडी हो गए। इस वाले पॉट में से अब मैं प्लांट को सेपरेट कर दूँगी ताकि इनकी ग्रोथ अच्छी हो पाए और काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग मुझे देखने को मिले। वैसे तो dogflower जो प्लांट है ये विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स में आता है, लेकिन ये काफ़ी लॉन्ग टाइम तक यानी कि मई तक तो आराम से फ्लावरिंग कर देता है। लास्ट ईयर भी मेरे गार्डन में था, उसके बाद भी आ, इसे थोड़ा सा बचाया भी जा सकता है इस प्लांट को। तो काफ़ी हार्डी प्लांट होता है ये। और क्योंकि मैंने सीड काफ़ी लेट लगाए थे इस बार, तो मेरे प्लांट अब जाके फ्लावरिंग पे आए हैं। तो मेरे हिसाब से ये मेरे जो प्लांट है जून तक तो आराम से चलेंगे। तो चलिए जल्दी से मैं अब आपको इसके care के बारे में बता देती हूँ फ्रेंड्स। इसकी care भी नॉर्मली हमारे बाकी विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स के जैसे ही है। मिट्टी हमें रेशियो जो है उसी तरह का लेना है। विंटर के जो फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं उसके लिए हम फिफ्टी फिफ्टी तक का भी रेशियो ले लेते हैं, यानी कि जैसे फिफ्टी परसेंट गार्डन सॉइल और फिफ्टी परसेंट वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद, क्योंकि अच्छी रिच सॉइल होगी तो अच्छे से वो फ्लावरिंग भी करते हैं प्लांट, बार बार फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन थोड़ा सा जो मिट्टी का रेशियो होता है, सॉइल मिक्स का रेशियो होता है, उसे कम ज़्यादा अपने हिसाब से किया जा सकता है। ऐसा कुछ ऐसा नहीं होता है बाउंडेशन की नहीं हमें ऐसा ही लेना है, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हम अपने हिसाब से कर देते हैं। कभी-कभी हम फोर्टी फिफ्टी परसेंट तक गार्डन सॉइल, ट्वेंटी थर्टी परसेंट तक कंपोस्ट, और अगर मिट्टी सौगी है तो उसमें थोड़ी सैंड मिलाना, मतलब जैसे मिट्टी चिकनी है तो उसमें हमें सैंड मिलाना ज़रूरी होता है ताकि मिट्टी थोड़ी पोरस बनी रहे। हैंगिंग बास्केट्स के लिए तो अलग से ही सॉइल रेडी की जाती है, उस पर वीडियो है चैनल पे, आप जाके विजिट कर सकते हैं। अब इनके सनलाइट की बात करें तो ये विंटर के प्लांट हैं, इन्हें सिक्स टू सेवन आवर्स की सनलाइट हमें देनी होती है, तभी ये अच्छे से फ्लावरिंग करेंगे। जितना अच्छे से हम इन्हें सनलाइट देंगे उतने अच्छे से इनमें फ्लावर भी आएंगे और उतने ही अच्छे उनके कलर भी निखरेंगे। इनके फ्लावर के कलर सनलाइट के अकॉर्डिंग ही खिलते हैं, तो इस तरह से इनकी सन रिक्वायरमेंट होती है। फर्टिलाइज़र की बात करें अगर तो मिट्टी में अच्छे से हमने कंपोस्ट तो ऐड की है, लेकिन फिर भी हमें इन्हें लिक्विड फर्टिलाइज़र देना होता है क्योंकि हैवी फ्लावरिंग होती है इन प्लांट्स पे, तो न्यूट्रिएंट्स की इन्हें बार-बार ज़रूरत पड़ती है। तो इसलिए लिक्विड फर्टिलाइज़र में हम विंटर में फिफ्टीन फिफ्टीन डेज़ में इनमें सरसों खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र देते हैं, जो कि बेस्ट रिजल्ट देते हैं हमें। अब बात करें फ्रेंड्स इनके कटिंग्स की, तो जी हाँ बिल्कुल इन प्लांट्स को कटिंग से लगाया जा सकता है। प्लांट जब थोड़े और बड़े हों हाइट में, ये मेरे जो प्लांट आप देख रहे हो काफ़ी छोटे हैं, तो जब थोड़े और बड़े हो जाएंगे तब आप इसकी फाइव टू सिक्स इंच तक की कटिंग लेके लगा सकते हैं, तो इसकी कटिंग आसानी से लग जाती है। तो फ्रेंड्स ये थी इंफॉर्मेशन dogflower के ऊपर। आई होप कि आपको ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, फिर से रिक्वेस्ट है आपसे। और मेरे ये dogflowers आपको कैसे लगे ये भी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, हैप्पी gardening.